देखेंगे कुछ महत्पूर्ण प्रश्ण जो आपके आगामी सभी आर्ट एक्जाम TGT PGT EMRS KVS NUS DSSB कहीं से भी आप आर्ट इजाम की त्यारी कर रहे हैं तो यह आपके लिए रहेगा हैलो दोस्तों आप सभी का बहुत स्वागत है शीवानी आर्टिक क्लास चैनल पर तो यहां हम देखेंगे कुछ महत्पूर्ण प्रश्ण चल्दी से जोड़ जाएए और अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा शेय मध्य प्रदेश सरकार का प्रतिष्टित कालिदास सम्मान मिला तो बताएंगे यहां पर सही उत्तर क्या होगा तो चलिए आंसर करिए इसका मंजीत बावा और जतिन दास को परमजीत सिंग और ध्रुव मिस्त्री को सुबत गुपता और भारती खैर को अवधेश मिस्त्र और पी राजीव नैन को यह जो कालिदास सम्मान है ठीक है तो 2019 से 2020 के लिए मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा दिया जाता है यह आप लोग जानते हैं तो यह कालिदास सम्मान किसको मिला था यहां पर सही आंसर बताना है राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन भी जिनोंने दिया है बिल्कुल सही ह सम्मान मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा मिला दो हजार उन्नीस बीस में ठीक है नेक्स्ट कोशन देखते हैं क्वशन नमबर टू शांती निकेतन के छात्रावास के छत पर सन उन्नीस सो चालस इस्वी में बीर भूम के ग्रामिड जीवन को किसने चित्रत किया बिनोत पिहारी मुखरजी नंदलाल बोस असित कुमार हालदार मिर्णालनी मुखरजी शांती निकेतन के छात्रावास के छत पर सन उन्नीस सो चालस इस्वी में बीर भूम के ग्रामिड जीवन चित्र किसने चित्रत किया है बताएंगे यहां पर सही अंसर पेस्बुक पेज आर्ट प्रेप्रिशन पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं और शिवानी आर्ट प्लासेश टेलिग्राम चैनल है वहां भी आप जोड़ सकते हैं साती चैनल पे जो प्लेलिस्ट है वहां आप उसे जरूर देखिएगा बहुत ही महत्मुन प्रश्नों सहे उत्तर होगा और विनोद बिहारे मुखर जी के द्वारा ये चेत्रत किया गया ठीक है कि नेक्स्ट क्वेशन देखेंगे विन्सिंट वानगॉफ की प्रसिद्ध पेंटिंग है ग्रीन वीट फिल्ड विद साइप्रस ग्रीन वीट फिल्ड विद साइप्रस अठारा सुन नमासी जो की कैनवास पर तैलरंग में बनी हुई है ये भी याद रखीगा तो विन्सिंट वानगॉफ की प्रसिद्ध पे अमेरिका, नेशनल गैलरी आफ मॉलेन आर्ट, नई दिली, लूवर म्यूजियम, पेरिस. तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा. Q3 का A option जिनों ने दिया बिल्कुल सही होगा नेशनल गैलरी प्राउग्जेक्ट कर राज्य में. ठीक है? महत्यपूर्ण है? Q4 पहाडी लगुचित्र शैली के चित्रों को किस मूल नाम से जाना जाता है? राजपूत चित्र, लोग चित्र, शास्त्री चित्र, जंगली चित्र. पहाडी लगुचित्र शैली के चित्रों को किस मूल नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है लोग चित्र के नाम से राइट अंसर क्या होगा option B next question देखेंगे next question है question number 5 गीत गोविंद और कल्प सूत्र किस धर्म की सचित्र रशना है हिंदू, बाध, जैन, वैश्णा गीत गोविंद और कल्प सूत्र बताईएगा किस धर्म की सचित्र रशना है तो यहाँ पर question number 5 का जो सही उत्तर होगा option C, जैन, ठीक है C, आंसर आपको यहाँ सही हो जाएगा next question देखें question number 6 है ध्यानेंगे शांति निकेतन के कला भवन में इतिहास के पहले सिक्षक के रूप में किसकी न्यूकती हुई थी शांति निकेतन के कला भवन में इतिहास के पहले सिक्षक के रूप में किसकी न्यूकती हुई थी बताईएगा मुकुल चंद्रोडे स्टेला क्रामरिश केजी सुग्रमारियन आरशिव कुमार तो सही आंसर जो होगा यहाँ पर आप्शन भी स्टेला प्रैमरेश तो राइट आंसर हो जाएगा बी जिनों ने दिया करेक्ट होगा नेक्स्ट कोशन देखेंगे कोशन है पहाडी चित्रों में किन रंगों का प्रयोग किया गया है यह क्लास आप लोग शेयर कर दिया करें जिससे साभी स्टुडेंट के पास यह क्लास पहुँच सके ठीके पहाडी चित्रों में किन रंगों का प्रयोग किया गया है तो यहाँ पर राइट आंसर आप्शन ए गहरे है सही उत्तर होगा आप्शन ए पहाड़ी चित्र जो बनाएगे हैं यहाँ पर गहरे रंगों का प्रियुक या गया है नेक्स्ट कोशन देखिए पैस्ट नमबर एट है कंस्ट्रक्शन 1965 का है काश्ट मोर्ति शिल्फ है और संग्रह कहा है तो देखेंगे ललित कलाकाद में नई दिल्ली की रचनाकार कौन है कंस्ट्रक्शन के रचनाकार बताना है धनराज भगत होंगे शंको चौधरी होंगे हिम्मत शाह या प्रदोश दाज गुपता कोशन नमबर एट का जो सही उत्तर होगा चल्दी से कमेंट सेक्शन में लिखेंगे बिल्कुल राइट आंसर क्या है ओप्शन ए धनराज भगत के द्वारा बनाया गया कंस्ट्रक्शन और ये एक काष्ठ मूर्ती शिल्फ है ठीके 1965 में बनाया गया ललित कलायक आदमी ने दिल्ली में संग रही थै नेक्स्ट कोशन देखिए प्याशन नमबर नाइन पीवी जान की राम की प्रसिद्ध क्रती प्राइश्ट कहां संग रही थै और ये जो प्राइश्ट है पीवी जान की राम के द्वारा बनाएगे एक क्रती 1991 में ने बनाया कॉपर मूर्ती शिर्प में याद रखेगा कहां पर संग रही थै बताइएगा आंसर राष्ट्री आदनी कला संग रहाले नई दिल्ली ललित कला कादमी नई दिल्ली दिल्ली आर्ट गैलरी नई दिल्ली आर्ट हेरिटेज गैलरी नई दिल्ली तो correct answer हो जाएगा ललित कलाकादिमी नई दिली रामलाल, हसन राज, रामाधार, इश्वरी प्रसाद रामाधार, इश्वरी प्रसाद हो जाएगे कम्पनी शैली के प्रसिद्ध कलाकार नेक्स्ट कोेशन देखेगे नेक्स्ट कोेशन है बंगाल पुनरुथान युक की प्रवर्तक थidents अंबरिता शीरगिल, अवनींद्रनाथ टैगोर, नेंदलाल बुष, यामिनी, राय बंगाल पुनरुथान युक की प्रवर्तक पताहःगा आसर क्या होगा सही उत्तर option B अवनींदरनात टैगोर Next question देखेंगे Question number 12 है नव बंगाल यानि कि नियो बंगाल भी कहा जाता है जिसे नव बंगाल शैली किसकी देन थी चितिंदरनात मजुंदार असित हालदार नंदलाल बोस यामिनी रॉय नव बंगाल शैली किसकी देन है जितिंदरनात मजुंदार असित हालदार नंदलाल बोस यामिनी रॉय सही उत्तर होगा option C नंदलाल बोस C आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा Next question देखेंगे Question number 13 देखेंगे Cricket Series 2006 किसने चितरत किया सतीश गुजराल भूपिन खकर सुबोध गुपता गोगी सरूज पाल Cricket Series 2006 किसकी द्वारा बनाया गया है तो सही उत्तर हो जाएगा option E सतीश गुजराल ठीके Next question देखेंगे Question number 14 है शकुंतला का प्रेम वीच्छन किसका चितर है राजा रभी वर्मा नंदलाल बोस, असित कुमार हालदार, राम किंकर, बैज शकुंतला का प्रेम वीच्छन ये चितर किसने बनाया है जल्दी से आंसर करेंगे बिल्कुल करिक्ट राजा रभी वर्मा तो ए आंसर जिन्होंने दिया सभी का उत्तर क्या है सही है संगीत कारों की मुखाकरतियों के लिए कौन प्रसिद है विकास भटा चारजी शरवरी राय चौधरी एफ एन सुजा राम हुमार फिफ्टीन का जो राइट आंसर होगा आप्शन भी जिन्होंने दिया बिल्कुल सही उत्तर सरवरी राय चौधरी आपका सही अंसर हो जाएगा नेक्स्ट कोशन देखेंगे क्वेशन नबर सिक्स्टीन नृत्य करती हुई अपसरा मूर्ती किस सदी की है ग्यारवी बारवी तेरवी पंद्रहवी नृत्य करती हुई अपसरा डांसिंग गर्ल जिससे बोलते है तो यह मूर्ती किस सदी की है सिक्स्टीन का जो सही उत्तर है आप्शन बी यहाँ पर सही हो जाएगा बारवी ठीक है नेक्स्ट कोशन क्वेशन नंबर सेवेंटीन देखेंगे बनी ठनी भारती कला का एक नमूना है तो यह किसंगड, बीकानेर, जैपूर, अलवर सेवेंटीन का अंसर क्या होगा बनी ठनी जो है यह भारती कला का एक नमूना है तो कहां का है किसंगड, राइट अंसर क्या होगा ओप्शन ए, किसंगड ठीक है, नेक्स्ट कोशन देखेंगे कोशन नमबर 18 देखेंगे पिकासो की कौन से पेंटिंग है जो भारती डाप टिकट पर छपी बताएंगे, तीन संगी तग्ये होगा घ्वेडनी का हो जाएगी लिस्डे माइसेल्स, डी अविगनान पाइप पिता हुआ लडगा तो 18 का आंसर करेंगे यहाँ पर सभी लोग पिकासो की कौन से पेंटिंग भारती डाप टिकट पर छपी है राइट आंसर ऑप्शन ए तीन संगी तग बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा ए जिन्होंने दिया है सही है नेक्स्ट कोशन देखेंगे प्रख्या चित्र दीक नुरित कैन्वास पर तैल रंग किसने निर्मित किया है सही आंसर बताना है बीसी सान्याल होंगे धनराज भगत शंको चौधरी जे स्वामी नाथन तो यहाँ पर सही उत्तर बिल्कुल आप्शन दी जे स्वामी नाथन ठीक है नेक्स्ट कोशन देखेंगे प्रख्या नमबर 20 देवी इंटेगलियों के रशनाकार कौन है जेति भट म्रणालनी मुखरजी अनुपमसूद लतिका कट देवी इंटेगलियों के रशनाकार कौन है राइट आंसर आप्शन ए जेति भट तो जिन्होंने ए आंसर किया है सभी का सही है नेक्स्ट कोशन देखेंगे क्वेशन नमबर 21 है रवींद्रनाथ टैगोर के नाटक चित्रांगदा के लिए इसने 32 की संख्या में चित्र बनाए है नंदलाल बोस गवनेंद्रनाथ टैगोर असित हालदार अवनीन नाट टैगोर सभी समकालिन कलाकारों की प्रेलिस्ट बनाई गई है तो वहाँ पे आपको कलाकारों के विसे में बहुत ही अच्छे से डीटेल में जानकारी मिल जाएगी जरूर देखेगा प्रेलिस्ट रविन्ना टैगोर के नाटक चित्रांगदा के लिए किसने बत्तिस की संख्या में चित्र बनाए है तो 21 का राइट आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शुन दी अवनींद्रनाथ टैगोर ठीक है नेक्स्ट कोशन देखेंगे क्वेशन है अजन्ता की गुफाओं में की गई सबसी प्राचीन चित्रकारी किस शताब्दी की है ईसा पूरू प्रथम शताब्दी प्रथम शताब्दी इस्वी चौथी शताब्दी इस्वी छटी शताब्दी इस्वी तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा आप्शन ए इसा पूरू प्रत्थम शत्ताब दिये और सभी गुफाओं की जो भी गुफाएं हैं आपकी उनकी प्लेलिस्ट अलग बनी है तो गुफाओं से जुड़ी हुई जानकार अगर आपको चाहिए तो वो जरूर प्लेलिस्ट चेप करिएगा नेक्स्ट कोशन देखेंगे क्वेशन अबर 23 भारत में चित्रकला के सबसे प्राचीन आवशेस कहां से प्राप्त होते हैं मिरजापुर से भीम बेट का बाग अजन्ता तो यहाँ पर सबसे प्राचीन अवस्टेज की बात की गई है जो आपको भीम बेटका से मिलते हैं राइट आंसर क्या होगा ओप्शन बी नेक्स्ट कोश्चन देखेंगे मिरजापुरू जो की आपकी उत्तर प्रदेश से संबंधिद है नेक्स्ट कोश्चन देखेंगे तो इसका जो सही उत्तर होगा ऑप्शन ए नर्सिंग तो देखेंगे नेक्स्ट पोशन होगा प्रकृती चित्रण में विशेस महारत रखते थे गोपाल घूश, नंदलाल बूश, एस एन बेंद्रे, एनस बेंद्रे जिसे बोलो, एस एस रजा प्रकृती चित्रण में विशेस महारत रखने वाले कौन थे तो यहाँ पर जो सही उत्तर है ए तो आज की क्लास में हम 25 तक के प्रश्ण देखेंगे आगे की प्रश्ण हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे ठीक है क्लास को शेर कर दीजेगा आप लोग और अच्छा लगे तो लाइक कीजेगा चैनल पर नए जुड़े हो तो सब्सक्राइब कर लेंगे शिवानी और्टिक्रासिज को यहां पर डेली 6 पीम आपको ये वीडियो मिल जाती है तो आप वहां आराम से अपने क्वेश्ण टू ट्रैक्टिस कर सकते हैं नेक्स्ट क्लास में फिर मिलेंगे तब तक के लिए सभी को धन्यवाद